एक दिन गौतम बुद्ध अपने सिस्यों के साथ एकदम सांथ बैठे हुए थे उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देख सिस्य चिंतित हुए कि कहें वह असस तो नहीं है एक सिस्य ने उनसे पूँचा कि आज वह मौन क्यों बैठे हैं क्या सिस्यों से कोई गलती हो गई है इसी बीच एक अन सिस्य ने पूँचा कि क्या वह असस्त हैं पर बुद्ध मौन रहे हैं तब ही कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जोर से चिलाया आज मुझे सभा में बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई है बुद्ध आखे बंद करके ध्यान मगन हो गये वह व्यक्ति फिर से चिलाया मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली इसे बीच एक उधार शीस ने उसका पच्छ लेते हुए कहा कि उसे सभा में आने की अनुमती प्रदान की जा बुद्ध ने आँके खोली और बोले नहीं वा अचूत है उसे अग्या नहीं दी जा सकती यह सुनकर सिस्यों को बड़ा आश्चर हुआ बुद्ध उनके मन का भाव समझ गये और बोले हाँ वा अचूत है इसवर कई सिस्य बोले हमारे आस्रम में जातपात का कोई भेदभाव ही नहीं फिर वा अचूत कैसे हो गया तब बुद्ध ने समझाया आज वा क्रोधित होकर आया है क्रोध से जीवन की एकागरता भंग होती है क्रोधी विक्ती प्राया मानसिक हिंसा कर बैठता है इसलिए जब तक वा क्रोध में रहता है तब तक वा अचूत है इसलिए उसे कुछ समय एकांत में खड़े रहना चाहिए क्रोधित सिस्थ भी बुद्ध की बाते सुनकर पशेताब की अगनी में तब कर वा समझ चुके थे कि एहिसाई मनुस्थ का महान करतब वा परमधर्म है वा बुद्ध के चर्णों गिर पड़ा और कभी क्रोध न करने का टौन लिया आसा यह है कि क्रोध की कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैटता है और पशेताब उसे बात में होता है इसका कोई लाव नहीं मिलता है इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए असल माइने में क्रोधित व्यक्ति अचूत हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए क्रोध करने से तन, मन और धन तीनों की हानी होती है क्रोध से ज़्यदा हानी कारण कोई और वस्तू नहीं है